हेलो एवरीवन, मेरा नाम Nishit and welcome to CrazyGkTrick। देखिए, Maths की सीरीज में हम अरिथमेटिक पढ़ रहे हैं, जिसमें हमने मिक्सचर खत्म किया है। मिक्सचर में हमने चार बेसिक कंसेप्ट्स वीडियोस देखे हैं, प्लस एक प्रैक्टिस सेशन देखा है। RATIO PROPORTION बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, तीन से चार क्वेश्चंस यहाँ पर आने हैं और इसका एक वीडियो हमने बेसिक वाला, बेसिक RATIO वाला हमने अपलोड किया है। आज का ये हमारा सेकंड वीडियो है, तो जिन भी लोगों ने फर्स्ट वीडियो नहीं देखा है पहले इसे देखें और उसके बाद सेकंड वीडियो को कंटिन्यू करें। तो चलिए देखते हैं आज के वीडियो में क्या खास है। तो देखिए, फर्स्ट वीडियो में हमने बेसिक RATIO प्रॉब्लम्स देखे, आज की वीडियो में हम वर्ड प्रॉब्लम्स देखेंगे, साथ ही में PROPORTION को भी समझेंगे, वर्ड प्रॉब्लम्स देखेंगे और क्रॉस मल्टीप्लिकेशन रूल भी देखेंगे। तो आज का वीडियो बहुत खास होने वाला है, बहुत सारी नई नई चीज़ें देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो चलिए सबसे पहले समझ लेते हैं PROPORTION की डेफिनेशन क्या होती है। When ratios are equal, they are said to be in equal proportion. कहने का मतलब क्या है? देखिए, समानुपात क्या होता है, तो अनुपात को बराबर बताने के लिए हमें समानुपात का यूज करना पड़ता है। फ्रैक्शन को बराबर बताने के लिए हम इक्वल टू का यूज करते हैं। तो बेसिकली इक्वल टू और PROPORTION या समानुपात कोई अलग-अलग चीज नहीं है। जब फ्रैक्शन लगाएंगे तब इक्वल टू का साइन यूज करेंगे, और जब अनुपात में बात करेंगे, RATIO में बात करेंगे, तो समानुपात या PROPORTION का यूज करेंगे। तो इसकी बस एक छोटी सी डेफिनेशन है और कुछ नहीं। सपोज अगर मैं आपसे बोलूं टू RATIO थ्री और ट्वेंटी RATIO थर्टी, तो सही क्या है बीच में, इक्वल टू का साइन लगाना या PROPORTION का? तो हम बोलेंगे PROPORTION का। पर यही अगर मैं two thirty, two upon three equals to twenty upon thirty बोलूंगा तो यहाँ पर PROPORTION का साइन नहीं लगेगा, यहाँ क्या लगेगा, इक्वल टू का साइन। तो रेशियोज को इक्वल बताने के लिए PROPORTION और फ्रैक्शंस को इक्वल बताने के लिए इक्वल टू का साइन। चलिए अब समझते हैं फर्स्ट PROPORTION क्या होता है, यानी प्रथम समानुपात क्या होता है। देखिए, आपसे क्वेश्चन में बोला जाएगा x in the first proportion with A B C, या हिंदी में बोलेंगे x A B C के साथ प्रथम अनुपात है। तो अब यहां पर आपको इस टाइप के क्वेश्चंस, बहुत, अ, बेसिक से क्वेश्चंस आपको छोटे-छोटे एग्जाम्स में देखने मिल जाएंगे। तो अब इनको बनाना कैसे है, देखिए x A B C इस तरीके से लिख देंगे सीक्वेंस में one two three four X A B C, ये हो गया। अब यहां से आप x की वैल्यू इजीली निकाल सकते हैं, है कि नहीं, a into B upon C. बस इतना छोटी सी ही बात है, इसको ध्यान रखेंगे। क्वेश्चंस अपन प्रैक्टिस करेंगे इसकी भी। चलिए सबसे पहले आगे देखते हैं।
देखिए अगला है मीन PROPORTION या मध्यानुपात। इसको पूछा कैसे जाएगा, तो आपसे बोला जाएगा x जो है वो मीन PROPORTION है या मध्यानुपात है a और b का, तो आपको x की वैल्यू निकालनी है। करना क्या है, देखिए कभी भी आपको PROPORTION निकालने बोला जाए कोई भी, फर्स्ट, मीन, थर्ड या फोर्थ, सबसे पहले आप इस तरीके का एक ऐसा डायग्राम बना ले। मीन PROPORTION बोला है तो देखिए मीन का मतलब होता है कि यहाँ पर x और x आएगा और a और b यहाँ आ जाएंगे। तो इस तरीके से हम याद रख सकते हैं कि एक्स स्क्वायर की जो वैल्यू होगी वो क्या होगी, a इंटू बी, या x की वैल्यू मैं आपसे बोलूँ तो अंडर रूट ए बी। तो अगर आप डायरेक्टली इसको याद कर सकते हैं तो अच्छी बात है, नहीं तो इतना रख कर भी निकालेंगे तो तीन सेकंड से ज़्यादा एक्स्ट्रा टाइम नहीं लगेगा आपको। ये क्लियर हो गया। अब चलते हैं थर्ड PROPORTION की तरफ। देखिए थर्ड PROPORTION क्या बोलता है, let x be in the third proportion with a and b, then x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, x कितना होगा। तृतीय अनुपात कैसे निकालेंगे, जैसा कि मैंने अभी आपको बोला था सबसे पहले ये वाला डायग्राम तो बना ले। अब इसके बाद करना क्या है, तो ध्यान से देखेंगे आपके पास केवल दो नंबर है। अगर ये मध्य अनुपात बोलता तो मैं इसको इस तरीके से अरेंज करता, पर इसने मुझे तृतीय अनुपात बोला है तो x को सबसे लास्ट में रखूंगा और a b और यहाँ पर भी b रखूंगा। यहाँ से अगर मैं x की वैल्यू निकालना चाहूँ तो b यहाँ आ जाएगा, x को इधर ले आए, a को यहाँ ले आए, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन या जैसे भी आप करना चाहें तो ये हो जाएगा b स्क्वायर अपॉन ए। ये हो गई मेरी x की वैल्यू। इसको भी नोट कर लें, अगर डायरेक्टली याद होता है अच्छी बात है, नहीं तो ये फॉर्मेट तो याद ही रखें, ये आपको इजीली क्वेश्चन बना देगा। मेरे ख्याल से आपको first proportion, mean proportion, third proportion समझ में आ गया। एक फाइनल फोर्थ PROPORTION और देख लेते हैं, छोटे छोटे से कंसेप्ट्स हैं, इसके बाद अपन इनके क्वेश्चन भी बना लेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स समझ लेते हैं फोर्थ PROPORTION या चतुर्थ अनुपात क्या होता है। देखिए आपसे बोला जाएगा let x be in fourth proportion with a b and c. आपके पास यहाँ पर तीन नंबर है, जैसा कि मैंने आपको अभी बताया कि हमें सबसे पहले इस टाइप का एक डायग्राम बना लेना है। फोर्थ PROPORTION तो इसे चौथे नंबर पे रख दें और पहले नंबर से तीसरे नंबर तक एकदम सीक्वेंस में जमा दें, तो ए बी सी, तो यहाँ से x की वैल्यू आप निकाल सकते हैं। अब अगर मैं यहाँ से x की वैल्यू निकालूंगा तो कितनी आएगी, देखिए x equals to b into c upon a, ये होगा x की वैल्यू। अब अगर आप इसे डायरेक्ट याद कर पाएँ तो अच्छी बात है, नहीं तो इतना लिख कर तो याद कर ही सकते हैं। तो मेरे ख्याल से आपको फर्स्ट, मीन, थर्ड और फोर्थ PROPORTION अच्छे से समझ में आ गया होगा कि निकालना कैसे है। एक बहुत इंपॉर्टेंट रूल की बात कर लेते हैं हम। एक मेथड है जिसे हम बोलते हैं क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड। तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड क्या है, कब लगता है, कैसे लगता है, ज़रा उसे भी समझ लेते हैं। चलिए देखते हैं क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड।
देखिए आपके सामने क्रॉस मल्टीप्लिकेशन लिखा हुआ है और एक क्वेश्चन दिया हुआ है, तो मैं पहले क्वेश्चन पढ़ लेता हूँ, फिर आपको क्वेश्चन के अकॉर्डिंग समझाऊंगा कि इसे कहाँ लगाना है और कैसे लगाना है। देखिए, Bunty had candies and chewing gums in sweet box in the ratio seven is to thirteen. Bunty के पास कुछ कैंडीज थी और कुछ च्युइंगम्स थी। कैंडीज मतलब चॉकलेट और च्युइंगम्स ऐसे समझ लीजिए। तो किस RATIO में थी? तो ये थी सेवन RATIO थर्टीन में। क्लियर है? अगर वो आठ कैंडीज और इलेवन च्युइंगम्स खा लेता है, यानी इसमें से उसने आठ कैंडीज खा ली और इसमें से इलेवन च्युइंगम्स खा ली, तो जो अब नया RATIO है वो बचता है वन RATIO टू का। उसने बोला है how many candies does he has now, अब उसके पास कितनी कैंडीज बची हैं ये पता करना है। तो देखिए सबसे पहले इस मल्टीप्लिकेशन के रूल को समझने से पहले एक बात समझ लें यहाँ पर कि क्रॉस मल्टीप्लिकेशन में हमेशा हमें दो RATIO को लिखना होता है, एक पुराना RATIO और एक नया RATIO. पुराना RATIO क्या था? सेवन RATIO थर्टीन, नया RATIO क्या है? One ratio two. आपको जिसकी भी वैल्यू निकालनी है पहले आप उसे लिखेंगे। देखिए यहाँ पर आपसे बोला गया है कि उसके पास अब कितनी कैंडीज हैं, नाउ अब कितनी है, तो अब कितनी का मतलब RATIO क्या है? वन RATIO टू, यानी आपको RATIO पहले लिखना है वन RATIO टू का। फिर जो बचा हुआ RATIO, जो पुराना RATIO है वो लिख दीजिए, यानी सेवन RATIO थर्टीन, और एक ऐसी लाइन खींच दीजिएगा और कहाँ से कितना कम या ज़्यादा हुआ है वो लिख दीजिए। जैसे एट यहाँ से कम हुई और इलेवन यहाँ से कम हुई, तो कैंडीज़ की अगर मैं बात करूँ तो ये एट कम हुई, और चॉकलेट्स की बात करूँ, च्युइंगम्स की बात करूँ तो ये इलेवन कम हुई। ये जो मैंने जिस तरीके से लिखा है ये आपको समझ में आया। जिसको निकालना था मैंने उसको ऊपर रखा है, दूसरे वाले RATIO को नीचे लिखा है, और जो भी कम ज़्यादा हुआ उसको मैंने यहाँ लिख दिया। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर माइनस लगाने की ज़रूरत नहीं है, आप इसको ऐसा समझ लीजिए कि अगर दोनों में कम हो रहा होगा तो साइन चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, बट अगर एक में कम हो रहा होता और एक में बढ़ रहा होता तो फिर मैं प्लस माइनस लेता। फिलहाल साइन चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, माइनस माइनस ऐसा समझ लेंगे कैंसिल हो गया। अब देखिए करना क्या है, क्रॉस मल्टीप्लाई करिए यहाँ से, क्या होगा, थर्टीन वन ज़ा थर्टीन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, तो फोर्टीन और थर्टीन का डिफरेंस कितना आएगा, तो डिफरेंस आएगा वन। देखिए ज़रूरी नहीं कि थर्टीन को फोर्टीन में से माइनस किया जाए या फोर्टीन को थर्टीन में से माइनस किया जाए, आपको सिर्फ इनका डिफरेंस निकालना है। डिफरेंस कितना आया, वन इक्वल्स टू, ये वन पार्ट की वैल्यू आने वाली है। क्या करेंगे, सेवन को इलेवन से और थर्टीन को एट से मल्टीप्लाई करके डिफरेंस निकालें इनका। इनको मल्टीप्लाई करके डिफरेंस निकालेंगे तो देखिए सेवन इंटू इलेवन कितना होता है, सेवेंटी सेवन, और थर्टीन इंटू एट कितना होता है, वन ज़ीरो फोर। अब आपको इनका डिफरेंस निकालना और याद रखेंगे मैंने बोला डिफरेंस निकालिए, प्लस माइनस बिल्कुल मत लिखिएगा, सिर्फ अंतर देखेंगे। अंतर कितना आएगा, तो अंतर आएगा ट्वेंटी सेवन।
इन दोनों को माइनस करने में डिफरेंस कितना आएगा? 27 प्लस माइनस मायने नहीं रखता, ना यहाँ पर ना यहाँ पर। अब यहाँ से मुझे पता चला कि वन पार्ट की वैल्यू 27, तो देखिए ये जो वन पार्ट है ये 27 होगा और जो टू पार्ट है ये 54 होगा। तो देखिए वन पार्ट क्या था, ये कैंडीज लेफ्ट वाला था ना, अब उसके पास इतनी कैंडीज बची हैं तो आंसर क्या होगा 27। अगर वो मुझसे पूछता कि कितनी च्विंगम्स बची हैं, च्विंगम्स कितनी बची, तो देखिए च्विंगम्स के लिए दो पार्ट की वैल्यू थी यानी 54। अगर उसने मुझसे पूछा पहले कितनी थी तो वन इक्वल्स टू ट्वेंटी सेवन, तो सेवन की वैल्यू मत निकालना, ऐसा नहीं करना। आपको जो पोर्शन है या जो वैल्यू है वो ऊपर वाले RATIO के हिसाब से मिलती है, तो उसको नीचे वाले में मत लगाना। तो यहाँ तक क्लियर है। एक क्वेश्चन और देख लेते हैं, नीचे लिखा हुआ है, ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। देखिए two numbers are in the ratio two to three, if two is subtracted from the first number and two is added to the second number, the ratio becomes one ratio two. Find the sum of the numbers. देखिए आपको दोनों संख्याओं का योग निकालना है। आप तो सीधा सीधा पहले ये देख लीजिए कि पहले RATIO क्या था, टू RATIO थ्री था। अब RATIO क्या है, तो वन RATIO टू है। ऐसा क्यों है? क्योंकि आपने पहले नंबर में दो घटाया था और दूसरे नंबर में दो बढ़ाया था। अब देखिए दोनों घटाया घटाया होता तो मैं प्लस प्लस माइनस माइनस कुछ नहीं लेता, या दोनों बढ़ाया बढ़ाया होता तो भी मैं प्लस प्लस नहीं लेता, पर एक जगह आपने घटाया है और एक जगह आपने बढ़ाया है। पहले नंबर में घटाया था, दूसरे नंबर में बढ़ाया, तो यहाँ पर माइनस टू और प्लस टू मुझे लेना पड़ा। दैट्स इट, इतना ही था। चलिए यहाँ पर देखिए दो दूनी चार और तीन एकम तीन, क्रॉस मल्टीप्लाई करके माइनस करेंगे, दो दूनी चार और तीन एकम तीन, तो चार और तीन का डिफरेंस कितना आएगा, वन। तो वन पार्ट की वैल्यू मुझे मिलने वाली है। कैसे मिलेगी, यहाँ से देखिए, ये हो गया दो एकम दो और ये दो दूनी चार। पर ध्यान रखेंगे कि जब माइनस करेंगे तो एक प्लस में है एक माइनस में, और जब आप माइनस को माइनस कर दो तो वो प्लस हो जाता है। तो इवेंचुअली माइनस टू और प्लस टू जाकर जुड़ जाएगा, तो ये टू वन ज़ा टू होगा, minus two into minus two is minus four और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो ये सिक्स हो जाएगा, यानी one part equals to six. तो आपसे पूछा गया टोटल नंबर कितना था, दोनों संख्याओं का योग कितना था, एक की वैल्यू छः तो दो की वैल्यू बारह और तीन की वैल्यू अट्ठारह, तो दोनों का योग आप वैसे पाँच से भी निकाल सकते थे कि दो और तीन टोटल पाँच होता है, एक की वैल्यू छः तो पाँच की वैल्यू तीस। बोलिए क्लियर? मेरे ख्याल से आपको ये समझ में आ गया। चलिए तो अब हम आगे बढ़ते हैं और क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड आगे चल के हम क्वेश्चंस में लगाएंगे। उससे पहले अभी हमने first second, first mean third और फोर्थ PROPORTION देखा है, पहले उसके क्वेश्चंस लगाते हैं, फिर हम आगे देखेंगे कि कहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन भी लग सकता है।
देखिए इसको मैंने टाइप टू नाम दिया है। क्वेश्चन क्या है? तो third proportion of twelve and eighteen. अभी मैंने आपको बताया था कि थर्ड PROPORTION के लिए इस टाइप का डायग्राम बनाएंगे। निकालना क्या है? एक्स। अगर दो वैल्यू दी है और थर्ड PROPORTION पूछा है, यानी ये ट्वेल्व, ये एटीन और अगेन यहाँ पर एटीन आएगा। तो अब मुझे, मेरे ख्याल से आप समझ गए होंगे कि यहाँ पर x की वैल्यू कितनी आएगी, तो एटीन इंटू एटीन अपॉन ट्वेल्व। बोलिए क्लियर? कैसे काट सकते हैं? चलिए देखिए, अगर मैं सिक्स से काटूँ टू टाइम्स में और सिक्स से काटूँ तो थ्री टाइम्स में, फिर इसको मैं टू से काट लेता हूँ नाइन टाइम्स में, तो x की वैल्यू will be nine three ज़ा ट्वेंटी सेवन। देखिए कितना इजीली सॉल्व हो गया है ना। बस आपको ये पता होना चाहिए कि निकालना क्या है और कैसे। अब देखिए दूसरा question, x first proportion of twelve fifteen ten. ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, डायग्राम हमको वैसे ही बनाना है। अब यहाँ पर x की वैल्यू फर्स्ट PROPORTION पे था तो इसको पहले पे रखेंगे और सीक्वेंस में जैसे नंबर थे वैसे ही रख देंगे, ट्वेल्व फिफ्टीन टेन। तो x की वैल्यू कितनी होगी? तो x equals to twelve into fifteen upon ten. Five से काटेंगे थ्री टाइम्स में, फाइव से काटेंगे टू टाइम्स में और टू से काट लेंगे सिक्स टाइम्स में। सिक्स थ्री ज़ा एटीन will be my answer. मेरे ख्याल से यहाँ तक समझ में आ गया। चलिए दो क्वेश्चन और देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, find the mean proportion between five and forty five. तो मीन PROPORTION के लिए मैंने आपको क्या बताया था? मीन PROPORTION के लिए मैंने आपको बताया था कि फाइव, बेसिकली हमको यहाँ की वैल्यू निकालनी है, फाइव और फोर्टी फाइव हम यहाँ पर रखेंगे, है ना, यही बताया था। तो एक्स स्क्वायर कितना हो जाएगा? एक्स स्क्वायर हो जाएगा फाइव इंटू फोर्टी फाइव। तो मुझे बताइए आंसर क्या होगा, फाइव इंटू फोर्टी फाइव या under root five into forty five? तो इसको सॉल्व करके हम आंसर सही बताएंगे। ये आंसर नहीं है, आंसर ये है, अंडर रूट लगाना मत भूलें। कितना आएगा देखते हैं, कितना आएगा बता सकते हैं? अगर मैं यहाँ से पाँच कॉमन और तीन कॉमन निकाल लूँ तो आंसर होगा पंद्रह। बोलिए क्लियर है? कैसे निकाला? तो देखिए under root five into forty five को क्या बोल सकता हूँ, फाइव इंटू नाइन बोल सकता हूँ, और नाइन is square of three, तो थ्री बाहर आ गया, और फाइव इंटू फाइव में एक फाइव बाहर आ जाएगा, तो फाइव इंटू थ्री is fifteen. ये भी क्लियर हो गया। चलिए अगला देख लेते हैं। X is fourth proportion of eight, eighteen, twenty four and nine, find x. Fourth proportion है यानी आपको आखिरी में वैल्यू रखनी है, और तीन नंबर दिए हुए हैं तो उठाकर लाइन से रख देते हैं, एटीन, ट्वेंटी फोर एंड नाइन। किसकी वैल्यू निकालनी है? एक्स की। चलिए निकाल लेते हैं। पहले यहीं पर काट लेते हैं, ये टू टाइम्स में, ये ट्वेल्व टाइम्स में, एक्स इधर जाएगा, ट्वेल्व इधर आ जाएगा, x equals to twelve. Answer कितने सेकंड का क्वेश्चन था, है कि नहीं? तो आपको हर किसी का डायरेक्ट फॉर्मूला याद रखने की जरूरत नहीं है, अगर आप कंसेप्ट याद रखते हैं तो वो भी काफ़ी होगा। दो चार क्वेश्चन के बाद आप इजीली खुद ही ये बनाने लगेंगे कि मीन PROPORTION का मतलब इन दोनों को मल्टीप्लाई करके अंडर रूट में लेना है, फोर्थ PROPORTION का मतलब ट्वेंटी फोर और नाइन को मल्टीप्लाई करके एटीन से डिवाइड करना है। तो मेरे ख्याल से ये आपको क्लियर हो गया होगा।
चलिए अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट टाइप पर, जिसे हम बोलते हैं type number three. Type number three को मैंने नाम दिया है वर्ड प्रॉब्लम। वर्ड प्रॉब्लम्स क्यों? क्योंकि इसमें इस तरीके की कहानी बोली जाएगी, आपको इस कहानी को डिकोड करना है। यहाँ पर आपको according to the question solution करना होगा और उसके बाद आंसर बताना होगा। बेसिक कंसेप्ट्स वही हैं जो हमने पहले पढ़े थे, बस उनको अब वर्ड प्रॉब्लम्स में लगाना है। देखिए वर्ड प्रॉब्लम में सबसे खास बात क्या होती है, इनकी लैंग्वेज। अगर आपको लैंग्वेज समझ में आ गई, भाषा समझ में आ गई कि वो क्या बोलना चाह रहा है और क्या पूछना चाह रहा है, तो ये क्वेश्चन बहुत ईजी हो जाता है। शुरुआत करते हैं पहले ही क्वेश्चन से। देखिए क्या लिखा हुआ है, thirty three thousand six hundred and thirty are dividing among A B and C. तैंतीस हज़ार छः सौ तीस रुपये ए बी सी के बीच बांटे गए। कुछ इस प्रकार की ए व बी के बीच पैसों का अनुपात तीन अनुपात सात है। ठीक है, ए और बी का जो RATIO है ये कितना है, ये है थ्री RATIO सेवन। वहीं बी और सी के बीच पैसों का अनुपात छः अनुपात पाँच है। बी और सी के बीच कितना है, छः अनुपात पाँच है। तो बी को कितनी धनराशि मिलेगी? अब देखिए हमको पता है कि अगर मुझे इन तीनों के बीच में इतना पैसा बांटना है तो पहले तो मुझे इन तीनों का RATIO चाहिए होगा साथ में ए बी और सी का। और इसको निकालने के लिए मैंने आपको बहुत अच्छा तरीका बताया था, याद है आपको तरीका क्या था? इन दोनों का मल्टीप्लाई, इन दोनों का मल्टीप्लाई और इन दोनों का मल्टीप्लाई। चलिए निकाल लेते हैं, कितना आएगा। देखिए छः तिया अट्ठारह, सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू और सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव। बोलिए क्लियर है? यहाँ तक आपको समझ में आ गया क्या कुछ कैंसिल हो रहा है? तो देखिए आपको पता चलेगा कि कुछ भी कैंसिल नहीं हो रहा है। इन तीनों में कुछ भी कैंसिल नहीं हो रहा है तो कैंसिल करने की जरूरत नहीं। अब देखिए ए को कितना मिलेगा अट्ठारह, बी को कितना मिलेगा फोर्टी टू और सी को कितना मिलेगा थर्टी फाइव। इस हिसाब से आपके पास टोटल कितने रुपए देने पड़ेंगे? ए बी सी को टोटल कितने रुपए देने हैं? अट्ठारह, बयालीस और पैंतीस। यहाँ पर कैलकुलेट करने साठ और नाइन्टी फाइव रुपीज़ आपको ए बी सी को टोटल देने हैं। अगर आप ए को अट्ठारह रुपये देते हैं, बी को फोर्टी टू रुपीज़ देते हैं और सी को थर्टी फाइव, तो टोटल नाइन्टी फाइव रुपीज़ आपको देने हैं। पर आपको देने कितने हैं? Three thousand, thirty three thousand six hundred and thirty. तो अगर मेरा ninety five rupees thirty three thousand six hundred and fifty के six hundred and sorry thirty के बराबर है, तो मेरा एक पार्ट बराबर होगा थ्री फिफ्टी फोर के। कैसे निकालूंगा? सिंपल है, मैं इसको thirty three thousand six hundred and thirty को डिवाइड करूंगा नाइन्टी फाइव से। बोलिए क्लियर है? पाँच से काटिए, छोटा छोटा काटिए, कोई जल्दी नहीं है। वन की वैल्यू थ्री फिफ्टी फोर आएगी। अब इसके बाद उसने क्वेश्चन में मुझसे क्या पूछा है? बी की धनराशि। तो देखिए बी का यहाँ पर अगर एक पार्ट थ्री फिफ्टी फोर के बराबर है तो बी को तो टोटल फोर्टी टू पार्ट्स मिलने थे, तो फोर्टी टू की वैल्यू कितनी होगी? सिंपल इसको थ्री फिफ्टी फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे और मल्टीप्लाई करने पर आंसर क्या आएगा? तो आंसर आना चाहिए फोर्टीन थाउजेंड eight hundred and sixty eight, यानी मेरा आंसर होगा ऑप्शन ए।
अब कुछ लोग बोल सकते हैं कि सर क्वेश्चन कैलकुलेटिव है, बट क्वेश्चन अच्छा है, SSC 2007 में पूछा हुआ है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है। किसी स्कूल में, in a school the ratio of boys to girls is four is to three, the ratio of girls to teachers is eight is to one, the find the ratio of students to teachers. किसी विद्यालय में लड़कों और लड़कियों की संख्या का अनुपात चार अनुपात तीन है, ठीक है, और लड़कियों और शिक्षकों की संख्या का अनुपात आठ अनुपात एक है, ठीक है। विद्यार्थियों और शिक्षकों की संख्या का अनुपात क्या होगा? पहले जो दिया है वो लिख लेते हैं। क्या दिया हुआ है? मुझे दिया है बॉयज RATIO गर्ल्स कितना, फोर RATIO थ्री। सेकेंड डेटा मुझे क्या दिया है, गर्ल्स RATIO टीचर्स, ये कितना दिया है, एट RATIO वन। अच्छा, मुझसे पूछा क्या गया है, स्टूडेंट्स टू टीचर का RATIO या विद्यार्थियों और शिक्षकों का अनुपात। और विद्यार्थी कौन होते हैं? टीचर्स तो टीचर्स होंगे, विद्यार्थी कौन होंगे? विद्यार्थी होंगे बॉय प्लस गर्ल। बोलिए क्लियर। अब यहाँ पर एक गलती मत करिएगा कि इनको ऐड करके आप इस तरीके से लिख दें, वो गलत हो जाएगा। सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले हमें तीनों का साथ में अनुपात निकालना पड़ेगा, बॉय गर्ल और टीचर का। कैसे निकालेंगे, याद है ना, अब भी बताया था थोड़ी देर पहले, four into eight, three into eight और थ्री इंटू वन। सिंपल। चलिए मल्टीप्लाई कर लेते हैं। एट फोर ज़ा थर्टी टू, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर और थ्री वन ज़ा थ्री, यानी बॉयज़ गर्ल्स और टीचर्स का RATIO कितना आया, थर्टी टू, ट्वेंटी फोर, थ्री। मुझसे पूछा क्या गया है, मुझसे पूछा है विद्यार्थी और शिक्षक का अनुपात। तो देखिए विद्यार्थियों को जोड़ दें, विद्यार्थी कितने हो जाएंगे, 56 RATIO, और टीचर्स कितने हैं, टीचर्स तो अभी भी थ्री हैं, तो आंसर क्या हो गया मेरा, ऑप्शन ए। समझ में आया आपको? बढ़िया, आगे चलें। देखिए अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या लिखा हुआ है, किसी रेजिमेंट में अफसर और सैनिकों की संख्या का अनुपात तीन अनुपात इकतीस है। युद्ध में छह अफसर और बाईस सैनिक शहीद हो जाते हैं, तो अब अनुपात एक अनुपात तेरह हो जाता है। युद्ध के पहले अफसरों की संख्या क्या थी? देखिए यहां पर मैं अपना क्रॉस मल्टीप्लिकेशन वाला मेथड लगाने वाला हूं। पहले अनुपात क्या था, तो देखिए पहले अनुपात था तीन अनुपात इकतीस। तो मैं अगर पहले RATIO पुराना वाले लिखूंगा तो वैल्यू भी मुझे पुरानी वाले की ही मिलेगी, इस बात का ध्यान रखें। अब शहीद हो गए कितने, छः। देखिए जो नंबर्स हैं उनको हम नीचे लिखते हैं। छः अफसर शहीद हुए और बाईस सैनिक शहीद हुए। हालांकि दोनों शहीद हुए यानी कम हुए तो हम माइनस लेने की हमें ज़रूरत नहीं है। एक कम एक ज़्यादा होता तब हम प्लस माइनस लेते हैं, दोनों ही कम हुए हैं या दोनों ही ज़्यादा हुए हैं तो कोई साइन चेंज नहीं करते। अब बात आती है कि RATIO बाद में क्या हो गया, तो ये RATIO हो गया वन RATIO थर्टीन। अब याद करने की कोशिश करिए, मैंने आपको क्या बताया था, क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं। चलिए करिए, यहाँ पर इसको मल्टीप्लाई करेंगे, ये हो जाएगा thirty nine minus thirty one, total कितना हो गया, ये आ गया एट, यानी एट पार्ट की वैल्यू मुझे मिलने वाली है। कितने पार्ट की मिलेगी, एट पार्ट की। कहाँ से मिलेगी, इनको माइनस करने पर। इनको अगर मैं मल्टीप्लाई करता हूँ तो ये कितना होता है, ये होता है तेरह सेवेंटी एट माइनस यहाँ पर ट्वेंटी टू, और इनको माइनस करने पर कितना आएगा, fifty six. So eight equals to fifty six, तो वन की वैल्यू कितनी होगी, सेवन। बोलिए क्लियर है, एट इक्वल्स टू फिफ्टी सिक्स, तो वन की वैल्यू सेवन और वन की वैल्यू सेवन, तो यहाँ पर थ्री, ये पुराने वाले के लिए आया है RATIO, जो ऊपर आपने लिखा था उसी के लिए RATIO आया वन की वैल्यू सेवन, तो थ्री की वैल्यू कितनी होगी, ट्वेंटी वन, यानी आपके पास पहले अफसर कितने थे, ट्वेंटी वन, ऑप्शन सी। अगर वो सैनिक पूछता कि आपके पास पहले सैनिक कितने थे, तो मैं इसमें उठाकर मल्टीप्लाई करता, थर्टी वन की वैल्यू निकालता, कितना आता, टू वन सेवन, दो सौ सत्रह सैनिक थे। बोलिए क्लियर है, मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया। तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन एक बहुत अच्छा तरीका है, आगे जब हम पढ़ेंगे तो हम इसका और ज़्यादा यूज़ देखेंगे कि हम कहाँ कहाँ कैसे कैसे लगा सकते हैं। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, the ratio of number of boys to girls in a school is seven twenty is seven ratio five. किसी विद्यालय में सात सौ बीस छात्र हैं, लड़के और लड़कियों की संख्या का अनुपात सात अनुपात पाँच है। कितनी लड़कियों को शामिल करने पर यह अनुपात एक अनुपात एक होगा? और एक अनुपात एक के लिए हमने बार बार क्या याद किया है, एक अनुपात एक का मतलब होता है बराबर। तो सबसे पहले सात सौ बीस विद्यार्थियों में बॉयज और गर्ल्स का ratio seven ratio five, total कितना हो गया, टोटल हो गया ट्वेल्व। बोलिए क्लियर। अब ये ट्वेल्व सेवन ट्वेंटी कितने टाइम्स हो गया, सिक्स टाइम्स हो गया, तो सिक्स सेवन ज़ा forty two zero and six five ज़ा थर्टी थ्री हंड्रेड। यहाँ पर मुझे मिल गए बॉयज़ और यहाँ मिल गए मुझे गर्ल्स। अब मुझे क्या करना था, मुझे कुछ लड़कियों को एडमिशन देना था और ये बराबर हो जाए। तो बताइए तीन सौ में क्या जोड़ूं कि चार सौ बीस हो जाएगा, तीन सौ में क्या जोड़ूं कि चार सौ बीस हो जाएगा, तो आपको पता है वन ट्वेंटी जोड़ना पड़ेगा, यानी अब मुझे एक सौ बीस लड़कियों की आवश्यकता है ताकि एक अनुपात एक या बराबर हो जाए। तो आंसर होगा ऑप्शन बी। कितने जल्दी देखिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है, if the three numbers are in the ratio three to five be such that sum of the squares is equals to eighteen sixty two, then which number is the middle one. बीच वाली संख्या प्राप्त करनी है, यानी दो की वैल्यू आपको पता करनी है। तो अब यहाँ पर क्या देख रहे हैं कि तीन संख्याओं का अनुपात तीन अनुपात दो अनुपात पाँच है, तीन दो पाँच। हम यहाँ पर थ्री एक्स, टू एक्स और फाइव एक्स मानेंगे। फिर हमसे बोला इनके वर्गों का योग, इनके स्क्वायर्स का योग दिया है कितना, अट्ठारह सौ एटीन सिक्सटी टू जोड़ेंगे कितना आएगा तो देखिए ये हो जाएगा nine x square plus four x square plus twenty five x square और सबको जोड़ने पर कितना आएगा? तो देखिए ये हो गया तेरह और तेरह यहाँ ऐड कर देंगे तो ये हो जाएगा thirty eight x square equals to eighteen sixty two. तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू कितनी होगी? तो eighteen sixty two divided by thirty eight divide करने पर कितना मिलेगा? डिवाइड करने पर आएगा फोर्टी नाइन। बोलिए क्लियर? तो अगर एक्स स्क्वायर की वैल्यू फोर्टी नाइन तो एक्स की वैल्यू सिंपल है सेवन है ना? तो अगर एक्स की वैल्यू सेवन मिल गई तो मुझे किस संख्या का पता करना था? मिडिल टर्म बीच वाली संख्या। कितना आएगा बताइए? सात दूनी चौदह, यानी ऑप्शन बी। बोलिए क्लियर है? चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है। किसी चित्र को बनाने के लिए नीले और पीले रंग का प्रयोग चार अनुपात तीन में किया जाता है। चित्र के आधे हिस्से में नीले और पीले रंग का अनुपात दो अनुपात तीन है। बचे हुए हिस्से में नीले और पीले रंग का अनुपात किस अनुपात में यूज किया जाएगा, प्रयोग किया जाएगा? तो बेसिकली आपके सामने क्या है, एक मजनू भाई की पेंटिंग है। इसके आधे हिस्से में जो ब्लू और येलो का RATIO है ये कितना दिया है, ये दिया है टू RATIO थ्री। पूरी पिक्चर में जो ब्लू और येलो का RATIO है ये है फोर RATIO थ्री। बोलिए क्लियर? आपसे पूछा है कि इस हिस्से में ब्लू और येलो का RATIO क्या होगा। अब देखिए बात समझिएगा कि ये जो पिक्चर है ये आधी आधी दो हिस्सों में बटी हुई है। अगर मैं ऊपर वाले आधे हिस्सों को देखूं तो यहाँ दो और तीन तो टोटल आपको ऐसे पांच हिस्से दिखाई देते हैं, है ना। और यहाँ टोटल अगर आप देखेंगे तो सात हिस्से दिखाई देते हैं। तो ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है ना कि सात का आधा पाँच हो जाए, है ना, पॉसिबल नहीं है। तो एक काम करते हैं, सात और पाँच का एलसीएम बोलिए, सात और पाँच का एलसीएम सात तिया सॉरी सात पंजे पैंतीस होता है। तो एक काम करते हैं, हम इसको सात से गुणा कर लेते हैं। ऐसा क्यों किया? ताकि ये पैंतीस हो जाए और आधा पैंतीस तो बचा आधा भी पैंतीस होना चाहिए, है ना। ये ऊपर वाला आधा पैंतीस, नीचे वाला आधा पैंतीस, तो टोटल कितना होना चाहिए? पैंतीस और पैंतीस सत्तर, यानी मुझे इसको कितने से गुणा करना पड़ेगा? दस से, तब तो टोटल पिक्चर में दस आ पाएगा, सत्तर आ पाएगा, है ना। देखिए अब इसको समझना, मैंने ऊपर वाली आधी पिक्चर को कुछ इस तरीके से कर दिया कि अगर मैं सात का गुणा करूं तो सात दूनी चौदह अनुपात ये कितना हो गया, सात तिया इक्कीस। यहाँ पर मुझे नहीं पता था तो मैं इसको अभी भी एक्स और वाई ही लेके चल रहा हूँ, पर मैं इतना मानता हूँ कहीं ना कहीं कि एक्स प्लस वाई टोटल कितना है, थर्टी फाइव होगा। और टोटल ये कितना है तो टेन से मल्टीप्लाई करने पर पता चला कि ये फोर्टी और थर्टी हो गया। तो मुझे एक बात बताइए, इन दोनों को मिलाने पर ही तो ये बना होगा, है ना। इसमें ब्लू को अगर मैं देखूं तो चौदह मैं क्या जोड़ूं कि चालीस हो जाए। मैंने क्या बोला, चौदह मैं क्या जोड़ूं कि चालीस हो जाए। तो आप एक्स की वैल्यू यहाँ पर इजीली बता सकते हो कि सर ट्वेंटी सिक्स जोड़ना होगा। सेम चीज अगर मैं येलो कलर के लिए देखूं तो 21 में क्या जोड़ूं कि ये 30 हो जाए, तो आपको 9 जोड़ना पड़ेगा। खत्म, आ गया आंसर 26 ratio 9। बोलिए आपको समझ में आया? सिंपल क्वेश्चन था, है ना? अगर ये आपको समझ में आया तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आया तो एक बार और देख सकते हैं। मैंने क्या किया, मैंने सबसे पहले आधा आधा किया, मुझे पता था आधी पिक्चर और आधी पिक्चर, तो आधे को मैंने 35 और 35 लिया। थोड़ा सा एलसीएम लेना पड़ा ताकि कहीं कुछ प्लस माइनस में या डेसिमल्स में ना आए वैल्यूज़। तो 35 और 35 टोटल हो गया 70, तो ये 35 35 और मैंने इसको 70 बना लिया। अब मुझे पता चल गया 35 और 35 को जोड़ने पर 70 आएगा, तो 14 में क्या जोड़ूं कि चाल-, 40 आ जाए, और 21 में क्या जोड़ूं कि 30 आ जाए, तो 26 और 9 और इसी RATIO में ब्लू और येलो का कलर था, यानी ऑप्शन सी, है ना। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट वाला देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है, दो संख्याएं एक सही एक बटा दो और दो सही दो बटा तीन के अनुपात में है, प्रति संख्या में 15 बढ़ा देने पर यह अनुपात इतना हो जाता है, बड़ी संख्या ज्ञात करें। सबसे पहले ये समझ लेते हैं कि मेरे पास दो नंबर हैं एन वन एन टू, इनका RATIO मुझे दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, एक सही एक बटा दो और दो सही दो बटा तीन। इसको सिंप्लीफाई कर लें, दो एकम दो और एक, ये हो जाएगा तीन बटा दो अनुपात, ये कितना आ गया छः दो आठ बटा तीन। मल्टीप्लाई कर लें, क्रॉस मल्टीप्लाई, क्योंकि RATIO का हम फ्रैक्शन में तो नहीं लिखते, तो तीन का गुणा इधर और दो का गुणा इधर, तो ये हो जाएगा नौ अनुपात आठ दूनी सोलह। ये है मेरे एक्चुअली दो नंबरों का RATIO, यानी एन वन और एन टू को अगर मैं देखूं तो एन वन और एन टू जो हैं, या नंबर वन और नंबर टू जो हैं, ये हैं नौ बटे सोलह या नाइन RATIO सिक्सटीन या नाइन एक्स और सिक्सटीन एक्स। अब मुझसे बोला कि अगर मैं दोनों संख्याओं में पंद्रह बढ़ा दूं, दोनों में सेम नंबर बढ़ा रहा हूं मैं, है ना, तो ये अनुपात कितना हो जाता है, ये हो जाता है एक सही दो बटा तीन और दो सही एक बटा तीन। यानी अब मुझे वापस इसको सिंप्लीफाई करना होगा। इसको सिंप्लीफाई करूंगा तो देखो तीन एकम तीन और दो पाँच बटा तीन अनुपात, ये दो पाँच बटा दो, पाँच से पाँच कैंसिल, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, ये हो जाएगा दो अनुपात तीन। यानी ऐसा करने पर मुझे मिलना चाहिए दो अनुपात तीन। बोलिए क्लियर है, बात समझ में आ गई आपको। अब यहाँ से आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये नौ से पंद्रह बढ़ा तो दो हो गया, पॉसिबल ही नहीं है। तो ऐसा कैसे हुआ कि नौ नहीं था, ये नाइन एक्स था, ये सोलह नहीं, ये सिक्स एक्स, सिक्सटीन एक्स था, तो नाइन एक्स प्लस फिफ्टीन और सिक्सटीन एक्स प्लस फिफ्टीन दोनों को जोड़ने पर मुझे क्या मिलेगा, दोनों को जोड़ने पर मुझे मिलेगा दो बट्टा तीन। बोलिए क्लियर, बात समझ में आई। तो क्या हम यहाँ से x की वैल्यू निकाल सकते हैं, और अगर x की वैल्यू निकाल सकते हैं तो फिर मैं अपनी छोटी संख्या और बड़ी संख्या दोनों बता सकता हूँ। तो चलिए कोशिश करते हैं x की वैल्यू निकालने की। मुझे निकालना क्या है, बड़ी संख्या। चलिए तीन का गुणा करते हैं नौ तिया सत्ताईस एक्स प्लस पंद्रह तिया पैंतालीस बराबर सोलह दूनी बत्तीस एक्स प्लस तीस। एक्स को एक तरफ ले जाएं, बाकी संख्याओं को एक तरफ ले आएं, ये माइनस होगा तो ये फाइव एक्स बचेगा, ये यहाँ आएगा तो पंद्रह बचेगा, तो एक्स की वैल्यू तीन हो जाएगी। और जैसे ही एक्स की वैल्यू तीन बची तो मुझे पता है कि बड़ी संख्या सिक्सटीन एक्स थी, तो सोलह तिया अड़तालीस होता है, तो option C will be my answer. ये हो गया लॉन्ग मेथड, या मैं आपसे बोलूं कि बेसिक तरीका। अब शॉर्ट मेथड क्या है, छोटा तरीका क्या है, वो भी देख लेते हैं। तो चलिए मैं आपको इसी क्वेश्चन को दूसरे तरीके से बना के बताता हूँ। देखिएगा, पहले संख्या का अनुपात क्या था। देखिए अनुपात को तो आपको सॉल्व करना ही पड़ेगा, यहीं पर कर लेते हैं। दो एकम दो और एक, ये है तीन बटा दो, RATIO ये कितना है, ये छः दो आठ बटा तीन। सिंपल सॉल्व कर लें, ये हो जाएगा नाइन RATIO सिक्सटीन, है ना। नाइन RATIO सिक्सटीन को मैं थोड़ा सा ऐसा लिखता हूँ, नाइन अपॉन सिक्सटीन करके लिख देता हूँ, नाइन सिक्सटीन। इसमें दोनों में पंद्रह जोड़ा और ये RATIO कितना हो गया, तो देखो ये तीन एकम तीन और दो पाँच, तो पाँच बटा तीन, और ये हो गया पाँच बटा दो, तो पाँच से पाँच कैंसिल, ये RATIO हो जाएगा दो बटा तीन। इतना तो करना पड़ेगा, पंद्रह पंद्रह। अब यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, एक बात नोटिस करने वाली है। नोटिस करने वाली बात यह है कि जो नंबर है वो यहाँ पर भी पंद्रह ही बढ़ा है और यहाँ पर भी पंद्रह ही बढ़ा है, यानी अनुपात में भी ये चीज़ आपको सेम दिखनी चाहिए थी, तो नहीं दिख रही है तो क्या करेंगे। तो देखिए अगर कभी ऐसी कोई सिचुएशन आती है जब सेम नंबर बढ़े या घटे, तो हमें क्या करना चाहिए, हमें यहाँ पर इनका डिफरेंस देखना चाहिए, इनका और इनका, इन दोनों के बीच डिफरेंस कितना वन का, और इन दोनों के बीच डिफरेंस कितना, तो आप बोलेंगे सेवन का, है ना, ऐसे ही होगा। अब एक काम करिए, इस सेवन को यहाँ इन दोनों नंबर में मल्टीप्लाई करें और इस वन को यहाँ इन दोनों नंबरों में मल्टीप्लाई करें। तो देखिए वन का मल्टीप्लाई करने पर क्या होगा, ये नाइन सिक्सटीन और यहाँ पर पंद्रह प्लस पंद्रह ऐसे ही समझ लेना अभी। और जैसे ही सेवन का मल्टीप्लाई करता हूँ तो ये हो जाएगा फोर्टीन और ये कितना हो जाएगा सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन। अब आप ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये नौ से चौदह हो गया, यानी कितना बढ़ा पाँच, और ये सोलह से इक्कीस हो गया, यानी कितना बढ़ा पाँच। तो देखिए अब नंबर भी सेम बढ़ रहा है और अनुपात भी सेम बढ़ रहा है, यानी मैं यहाँ से बोल सकता हूँ कि मेरा पाँच अगर पंद्रह के बराबर तो एक की वैल्यू तीन के बराबर, तो सोलह की वैल्यू कितनी होगी, सोलह तिया अड़तालीस, यानी option C again will be my answer. पर ये आप कब लगा सकते हैं, जब सेम नंबर बढ़े या सेम नंबर घटे, दोनों संख्याओं में एक ही नंबर बढ़ाया या घटाया जाए, तब आप ये तरीका अप्लाई कर सकते हैं, बहुत काम आएगा। आगे हम एजेस के क्वेश्चन देखेंगे तो वहाँ पर तो ये मतलब एक तरीके से संजीवनी बूटी की तरह है कि ये लगना ही लगना है वाला। तो मेरे ख्याल से आपको ये बात क्लियर हो गई। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
देखिए अगला क्वेश्चन क्या है हमारे सामने। 177 को एक बटा दो अनुपात दो बटा तीन अनुपात चार बटा पाँच के अनुपात में बांटा जाए तो दूसरी संख्या ज्ञात करें। सिंपल है, बहुत क्वेश्चन सिंपल है, बस थोड़ा सा आपको नंबर में ही लग सकता है ऐसा कि नंबर थोड़े से ऊट पटांग है, बट डोंट वरी, वो भी देख लेंगे। चलिए सबसे पहले इसको सॉल्व करते हैं। एक बटा दो अनुपात दो बटा तीन अनुपात चार बटा पाँच, कैसे सॉल्व करेंगे? एलसीएम, एलसीएम कितना कितना आएगा देखिए, तो एलसीएम आएगा थर्टी, किस किस का? टू थ्री फाइव का एलसीएम थर्टी। थर्टी का मतलब ऊपर पंद्रह से गुणा करना पड़ेगा, यहाँ दस से गुणा करना पड़ेगा और यहाँ छः से गुणा करना पड़ेगा। तो देखिए कितना आएगा, पंद्रह एकम पंद्रह अनुपात दस दूनी बीस अनुपात छः चौका चौबीस, और बटे में सब तीस तो हो ही गए थे, वो कैंसिल आउट हो गए। तो अब यहाँ पर अगर मैं आपसे टोटल पूछूं कितना है, तो आप टोटल देखकर बता सकते हैं क्या कितना है। टोटल देखकर आप बता सकते हैं ये फिफ्टी नाइन है, है ना। और अगर टोटल 59 है और यहाँ पर टोटल 177 यानी 59 इक्वल्स टू 177, यानी one part equals to 177 upon fifty nine कितना आएगा, इजीली बता सकते हैं अब हम, वन पार्ट इक्वल्स टू थ्री, और अगर वन पार्ट इक्वल टू थ्री तो दूसरी संख्या यानी twenty parts equals to how much, तो twenty into three that will be sixty, यानी option D will be answer. तो मेरे ख्याल से आपको ये बात भी समझ में आ गई, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, है ना। चलिए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला सवाल क्या है हमारे सामने, तीन संख्याओं में से पहली से दूसरी संख्या का अनुपात आठ अनुपात नौ है, दूसरी और तीसरी संख्या का अनुपात तीन अनुपात चार के अनुपात में है। अगर पहली और तीसरी संख्या का गुणनफल चौबीस सौ है तो तीनों संख्याओं का योग ज्ञात करें। बहुत बढ़िया, तीन संख्याएं समझ लेते हैं, ए बी और बी सी, पहली दूसरी और दूसरी तीसरी। अनुपात क्या क्या था, आठ अनुपात नौ, और दूसरी और तीसरी संख्या का अनुपात कितना था, तीन अनुपात चार। बोलिए क्लियर है। यहाँ से मैं तीनों का RATIO निकाल सकता हूँ, ए बी सी का। ए बी सी का निकालूंगा कितना आएगा, चौबीस सत्ताईस छत्तीस, काट लेंगे इसको, इसको तीन से, ये कितने बार में, आठ नौ बारह। बोलिए क्लियर है। यहाँ तक ये बात समझ में आ गई आपको। तो अब चलिए बढ़ते हैं आगे। मुझसे बोला गया है कि पहली और तीसरी संख्या का गुणनफल चौबीस सौ है, यानी eight x into twelve x. X लेना मत भूलना क्योंकि गुणनफल के टाइम एक्स लेना है, इसको एट एक्स मानना है, इसको नाइन एक्स, इसको ट्वेल्व एक्स। अगर आप नहीं लेंगे तो आप एक की वैल्यू निकाल कर ले आएंगे, वो गलत हो जाएगा। तो eight x into twelve x equals to चौबीस सौ। तो यहाँ से अगर मैं इसको एक्स स्क्वायर बोलूँ और ये बोलूँ ये चौबीस सौ बटा बारह इंटू आठ है, तो बहुत इजी से आंसर निकाल सकता हूँ। देखो ये बारह से कितनी बार में, दो बार में, और ये कटेगा कितनी बार में, चार बार में, सौ बटा चार यानी पच्चीस। एक्स स्क्वायर की वैल्यू पच्चीस तो एक्स की वैल्यू कितनी होगी, पाँच। अगर आप x नहीं लेंगे तो आप डायरेक्ट 25 पर आ जाएंगे और x की वैल्यू 25 रख देंगे, यानी वन पॉइंट इक्वल्स टू पच्चीस ले लेंगे और वो गलत हो जाएगा। इसलिए ध्यान रखें कि ऐसे टाइम पर, स्पेशली मल्टीप्लिकेशन के टाइम पर x ले लें ताकि एक्स स्क्वायर दिखे कि हाँ एक्स स्क्वायर था तो x की वैल्यू फाइव होगी। उसने पूछा था तीनों संख्याओं का योग कितना होगा। यहाँ से अगर मैं तीनों संख्याओं को जोड़ूं तो देखिए जोड़ने पर कितना आता है, ये आता है ट्वेंटी नाइन। इन सबको जोड़ने पर ट्वेंटी नाइन आता है, तो इसमें इंटू कितने का करना पड़ेगा, फाइव का, है ना। सबको जोड़ेंगे ट्वेंटी नाइन एक्स मान लेते हैं, चलिए, तो एक्स की वैल्यू फाइव है तो इसमें फाइव का मल्टीप्लाई कर लेते हैं, कितना आएगा, नाइन फाइव ज़ा forty five, four carry, one forty five will be the answer, यानी ऑप्शन ए। तो बहुत बढ़िया सवाल था। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो चलिए पढ़ते हैं क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है। दो अंकों की संख्या और उनके अंकों के योग के बीच अनुपात चार अनुपात एक है। अब यहाँ पर समझने की कोशिश करना, एक दो अंकों की संख्या है, ये सारी दो अंकों की संख्या है, इस संख्या और इनके अंकों के योग, इनका अंकों का योग यानी इसके अंक कौन कौन से, चार और सात, इनको जोड़ेंगे तो कितना आएगा ग्यारह। इसी प्रकार छह और नौ जोड़ेंगे तो कितना आएगा पंद्रह, तीन और छह जोड़ेंगे तो कितना आएगा नौ, दो और पांच कितना जोड़ेंगे सात। संख्या और अंकों के योग का अनुपात जो दिया है ये चार अनुपात एक है, इनके बीच का अनुपात चार अनुपात एक बोल रहा है, इनके बीच का अनुपात चार अनुपात एक बोल रहा है और इनके बीच की अनुपात चार अनुपात एक बोल रहा है। और फिर बोल रहा है कि इकाई का अंक दहाई के अंक से तीन अधिक है। तो देखिए यहाँ पर सब जगह इकाई का अंक दहाई के अंक से अधिक है, इकाई का अंक दहाई के अंक से अधिक है, इकाई का अंक दहाई के अंक से अधिक है, यहाँ पर भी इकाई का अंक दहाई के अंक से अधिक है और तीन ही अधिक है सब जगह। इकाई का मतलब that your unit place and दहाई is your tens place. तो यूनिट प्लेस वो बोल रहा है कि टेंस प्लेस से तीन ज़्यादा है, तो सब जगह तीन ज़्यादा है, कोई दिक्कत नहीं है। पर मुझे बताइए कहाँ पर चार अनुपात एक आ रहा है, ये चार अनुपात एक नहीं आ रहा है, यहाँ पर देखिए ये भी चार अनुपात एक नहीं आ रहा है, ये ऑप्शन सी है ना, थर्टी सिक्स ratio नाइन, इसको काटेंगे तो कितना आएगा चार अनुपात एक, यही मेरा सही आंसर होगा। तो इसको ऑप्शन से अपन ज़्यादा इजीली बना सकते हैं ऐसे क्वेश्चंस को। तो अगर आपको यहाँ तक की बात समझ में आ गई तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखिए अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है, ए व बी के पास पैसों का अनुपात दो अनुपात एक है। अगर ए व ए बी को दो रुपए दे दे तो यह अनुपात एक अनुपात एक हो जाता है। ए व बी के पास कुल कितने धनराशि थी और ये ए और बी की धनराशि आपको दी हुई है। हुआ क्या समझ लेते हैं। ए और बी दो व्यक्ति थे, इनके पास कुछ पैसे का अनुपात क्या था, तो ये था दो अनुपात एक, यानी ऐसा समझ लेते हैं कि अगर ये टू एक्स है तो ये वन एक्स है, ठीक है। फिर उसने बोला कि दो रुपए ए बी को दो रुपए देता है, ए किसको दो रुपए देता है? बी को। तो दो रुपए देने का मतलब इसके पास से दो कम हो गया और इसके पास से दो बढ़ गया, तो अनुपात हो जाता है एक अनुपात एक। क्लियर? एक अनुपात एक का मतलब क्या होता है? बराबर होना, यानी इसके बाद जो पैसा हो जाएगा वो एक अनुपात एक यानी बराबर हो जाएगा। तो अगर मुझको इसे सिंपल लैंग्वेज में बनाना है तो देखिए मैं क्या करूंगा, मैं इसको पहले मैथमेटिकली बना लेता हूं कि अगर मैं टू एक्स में दो घटा दूंगा और इस वन एक्स में दो जोड़ दूंगा तो ये बराबर हो जाएगा। एक अनुपात एक का मतलब बराबर, तो ये बराबर हो जाएगा। तो यहाँ से मैं एक्स की वैल्यू निकाल सकता हूँ, इस एक्स को यहाँ ले आना और इस टू को यहाँ ले आना, तो ये हो जाएगा एक्स इक्वल्स टू फोर, यानी ए के पास टू एक्स था, एक्स की वैल्यू फोर, तो चार दूनी आठ रुपये ए के पास थे और ये हो जाएगा बी के पास चार रुपये। तो आंसर आ गया एट और फोर। बट ये तरीका थोड़ा सा लंबा है क्योंकि इसका आंसर तो ऑप्शन से ज़्यादा बेटर बनेगा। कैसे? देखिए अगर ए बी को दो रुपये दे देगा तो ये दस हो जाएगा और ये आठ हो जाएगा, बराबर तो नहीं हुआ। ये इधर दो रुपये दे देगा तो ये कितना हो जाएगा चौदह और ये कितना हो जाएगा दस, ये भी बराबर नहीं हुआ। अगर ये दो रुपये दे देता है तो ये छः और ये भी छः और ये बराबर हो गया। अगर ये दो रुपये दे देता है तो ये कितना हो जाएगा चार और ये कितना हो जाएगा पाँच, ये भी बराबर नहीं हुआ। तो ऑप्शन सी बस ऐसा है जो कि दो रुपये देने पर बराबर हो रहा है, यानी ऑप्शन सी ही मेरा सही आंसर होगा। तो ये जल्दी बन जाएगा, यहाँ से थोड़ा सा लॉजिक लगाएंगे ऑप्शन से जल्दी बन जाते कुछ क्वेश्चंस, बन जाएगा, बहुत आसान है, थोड़ा सा टाइम ले जाएगा। ये मान के चलिए कि अगर यहाँ पर आपका आंसर चार सेकंड में आ रहा है, यहाँ चौदह सेकंड में आएगा, दस सेकंड एक्स्ट्रा लगेगा थोड़ा सा कैलकुलेशन करने में, लिखने में, गोदने में, बस इतना ही फर्क पड़ेगा और बहुत ज़्यादा नहीं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है, किसी विद्यालय में पाँच सौ चार विद्यार्थी है जिनमें से लड़के और लड़कियों की अनुपात तेरह अनुपात ग्यारह है। अगर विद्यालय में बारह लड़कियां और दाखिल हो तो लड़के और लड़कियों का अनुपात क्या होगा, नया अनुपात क्या होगा। टोटल विद्यार्थी कितने थे पाँच सौ चार। पहले बॉयज और गर्ल्स क्या RATIO में थे, तो तेरह और ग्यारह, तो टोटल कितने हो गए ट्वेंटी फोर। अब मुझे बताइए कितने टाइम्स है, बता सकते हैं ये कितने टाइम्स है, ये कितने टाइम्स है? चलिए मैं बताता हूँ, ये है ट्वेंटी वन टाइम्स। तो मेरे ख्याल से आपको ये बात समझ में आ गई। अगर ये ट्वेंटी वन टाइम्स है तो फिर ये कितना है, तो इसको भी ट्वेंटी वन से मल्टीप्लाई करेंगे और इसको भी ट्वेंटी वन से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी अब मुझे बॉयज़ और गर्ल्स की एग्जैक्ट वैल्यू मिलेगी। कितनी कितनी आएगी, तो बॉयज़ होंगे टू सेवेंटी थ्री, बॉयज़ कितने होंगे टू सेवेंटी थ्री, और यहाँ पर फिर गर्ल्स कितनी हो जाएंगी, गर्ल्स हो जाएंगी टू थर्टी वन। बोलिए क्लियर? तो यहाँ पर मुझे बॉयज़ और गर्ल्स की एग्जैक्ट नंबर पता चल गई। फिर उसने बोला कि अगर लड़कियां अगर बारह लड़कियां और दाखिला ले लें तो यहाँ पर मुझे कितना ऐड करना है, ट्वेल्व। तो यहाँ पर मैं ट्वेल्व ऐड कर देता हूँ। ट्वेल्व ऐड करने पर कितना आएगा, ये आ जाएगा टू फोर्टी थ्री। RATIO ये कितना है, टू सेवेंटी थ्री। अब इसका RATIO निकालेंगे तो कितना आएगा, तो चलिए अब इसको काट लेते हैं। काटने पर थ्री से काट सकते हैं, थ्री से ये कटेगा eighty one, ninety one times में, और ये कटेगा एटी वन टाइम्स में, और इससे ज़्यादा ये नहीं कटेगा, यानी option A will be our right answer. अगला क्वेश्चन क्या है, चलिए देखते हैं। दो संख्याएं पांच अनुपात सात के अनुपात में हैं। अगर प्रत्येक संख्या में से नौ हटा दिया जाए तो अनुपात सात अनुपात नौ हो जाता है। दोनों संख्याओं के बीच का अंतर ज्ञात करें। पाँच सात, दोनों संख्याओं में नौ घटाया जा रहा है, RATIO कितना हो रहा है, सेवन इलेवन। मैंने आपको पहले भी बोला था कभी भी सेम नंबर घटाया या बढ़ाया जाए तो यहाँ अंतर देखिए दो का और यहाँ अंतर देखिए कितने का, चार का। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें, चार को यहाँ गुणा करें कितना आएगा, चार पंजे बीस, सात चौके अट्ठाईस। RATIO, RATIO क्या, माइनस नाइन माइनस नाइन कुछ ऐसे ही समझे, और यहाँ पर कर दें इसका गुणा तो सात दूनी चौदह और यहाँ पर बाईस। तो अब आप देखेंगे ये कितना कम हो गया, तो आप बोलेंगे छः कम हो गया, और ये कितना कम हो गया, तो यहाँ पर भी ये छः कम हो गया। बोलिए क्लियर। तो मैं यहाँ पर बोल पाऊंगा कि छः की वैल्यू कितने के बराबर, नौ, छः बराबर नौ, तो एक की वैल्यू नौ बटा छः या तीन बटा दो। मुझसे पूछा गया है इन दोनों का अंतर, अंतर कितना है, तो यहाँ पर अंतर आपको दिखेगा आठ। एक की वैल्यू तीन बटा दो तो आठ की वैल्यू कितनी होगी, तो तीन बटा दो से गुणा कर देंगे, आठ से कटेगा चार बार में, चार तीन बारह, आंसर ऑप्शन बी। बहुत सिंपल, बहुत ईजी है ना। ये तरीका याद रखें, बहुत काम आने वाला है आगे। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे सामने, किसी समूह में से पंद्रह लड़कियां समूह छोड़कर चली जाएं तो लड़के और लड़कियों की संख्या का अनुपात दो अनुपात एक हो जाता है। अगर पैंतालीस लड़के समूह छोड़कर चले जाएं तो यह अनुपात एक अनुपात पांच हो जाता है। शुरुआत में लड़कियों की संख्या क्या थी, चलिए देखिएगा, कुछ लड़के और लड़कियों का अनुपात रहा होगा, इसमें से बॉयज और गर्ल्स में से पहले पंद्रह लड़कियां चली जाती हैं तो अनुपात हो जाता है दो अनुपात एक। फिर क्या होता है, फिर पैंतालीस लड़के छोड़कर चले जाते हैं, फोर्टी फाइव बॉयज छोड़कर चले जाते हैं तो अनुपात कितना हो जाता है, एक अनुपात पाँच। बोलिए क्लियर है। तो अब मुझसे पूछ रहा है कि शुरुआत में गर्ल्स कितनी थी, तो देखिए बहुत सिंपल है, मैं यहाँ से रिवर्स जाता हूँ। सबसे पहले लड़कियां छोड़ के गईं तो लड़के तो नहीं छोड़े, यहाँ से यहाँ तक में लड़कों की संख्या तो बराबर थी ना। मैं क्या बोल रहा हूँ आपको बात समझ में आ रही है।
यहाँ पर इस स्टेज पर और इस स्टेज पर लड़, लड़कों ने छोड़ा, लड़कियों की संख्या तो बराबर होगी, लड़कियाँ अभी पहले भी एक थी, अभी भी कायदे से या तो एक होनी चाहिए, या अभी पाँच है तो पहले भी पाँच होनी चाहिए, तो ज़्यादा बेटर क्या है, इसको पाँच बनाना ज़्यादा बेटर है। तो देखिए यहाँ पर अगर मैं इसको पाँच का गुणा करता हूँ तो ये RATIO क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा दस अनुपात पाँच। तो हम ऐसा मान लेते हैं कि पहले जो लड़कियों का अनुपात था वो था दस पाँच, बेसिकली पंद्रह छोड़ के जाने के बाद ये अनुपात था दस पाँच, फिर पैंतालीस लड़के छोड़ के गए तो ये हो गया एक पाँच। तो यहाँ पर देखिए लड़के कितने कम हुए हैं, तो आप बोलेंगे नौ, और संख्या में कितने पैंतालीस, नौ अगर पैंतालीस के बराबर तो एक की वैल्यू कितनी होगी पाँच। तो लड़कियां पहले कितनी थी पाँच, तो पाँच पंजे पच्चीस। ये लड़कियां थी कब, जब पहले उन्होंने पंद्रह छोड़ी थी। अब अगर ये पंद्रह नहीं छोड़ी होती तो कितनी होती, तो पच्चीस और पंद्रह टोटल कितना हो जाता, चालीस लड़कियां होती पहले, यानी ऑप्शन सी। तो क्या किया, मैं उल्टा चला। सबसे पहले मैंने इस स्टेज पर बॉयज़ को इक्वल किया, गर्ल्स को इक्वल किया, फिर यहाँ से मुझे पता चला कि हिस्सों में नौ बढ़ रहा है, यहाँ पर पैंतालीस है तो नौ पैंतालीस के बराबर, तो एक की वैल्यू पाँच के बराबर, तो पाँच की वैल्यू पच्चीस के बराबर। लड़कियों की संख्या पच्चीस, तो पंद्रह और जोड़ ली तो पहले कितनी थी चालीस, यानी option C will be your right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला सवाल क्या है, किसी समारोह में पुरुष और महिलाओं का अनुपात तीन अनुपात दो है। अगर बीस महिलाएं और शामिल हो जाएं तो अनुपात पलट जाता है। पलट जाने का मतलब तीन दो का कितना हो जाएगा, दो तीन हो जाएगा। शुरुआत में महिलाओं की संख्या ज्ञात करें, बहुत इजी क्वेश्चन है। देखिए पहले कितनी थी तीन अनुपात दो, ये किसका है, मेल और फीमेल का RATIO. अगर बीस महिलाएं और शामिल हो जाएं ट्वेंटी, तो ये RATIO पलट जाता है, यानी ये टू RATIO थ्री हो जाता है। तो अब देखिए यहाँ से यहाँ तक आने में पुरुष तो नहीं बढ़े ना कम हुए, इनको इक्वल करते हैं, इधर दो का मल्टीप्लाई और इधर तीन का मल्टीप्लाई, तो ये पूरा RATIO कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा सिक्स RATIO फोर और ये कितना हो जाएगा सिक्स RATIO नाइन। कितना बढ़ा पाँच, पार्ट्स में कितना बढ़ा पाँच, क्यों बढ़ा बीस के कारण, तो पाँच की वैल्यू बीस तो एक की वैल्यू चार, तो मुझे किसकी वैल्यू निकालनी थी, मुझे निकालना था शुरुआत में महिलाओं की संख्या क्या थी, तो चार थी, एक की वैल्यू चार तो चार की वैल्यू सोलह। Option D will be our correct answer. बोलिए क्लियर है, बात समझ में आई, बहुत इजी क्वेश्चन है ये सब। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है हमारे सामने, किसी कारखाने में कर्मचारियों की संख्या पंद्रह अनुपात ग्यारह से घटा दी जाती है, यानी पहले पंद्रह थी अब ग्यारह हो गई है, तो कुछ कर्मचारियों को निकाल दिया गया।
कर्मचारियों का वेतन बाईस अनुपात पच्चीस से बढ़ा दिया जाता है। पहले वेतन बाईस था, अब पच्चीस कर दिया गया, बढ़ा दिया गया। कारखाने के खर्च किस अनुपात से कम होंगे? चलिए, तो खर्च कैसे पता चलेगा? तो कुछ नहीं करना है, पंद्रह, जब तक पंद्रह लोग थे आप बाईस रुपए दे रहे थे तो गुणा कर लें, जब ग्यारह लोग बचे तो आप पच्चीस रुपए देने लगे, गुणा कर लें, जो भी आएगा उसका अनुपात निकाल लीजिए। तो देखिए पहले पंद्रह लोग थे, पहले खर्चा हो रहे थे बाईस, तो आंसर कितना होगा? तो ये होगा तीन सौ तीस, है ना। इसी प्रकार अगर मैं आपसे बोलूं अब ग्यारह लोग हैं और पच्चीस का खर्चा हो रहा है, तो मुझे बताइए कि अब कुल खर्चा कितना हो रहा है, तो आप बोलेंगे टू सेवेंटी फाइव, है कि नहीं। तो अब मुझे बताइए इनका पुराना खर्चा और नया खर्चे का अनुपात क्या होगा? तो देखिए पुराना खर्चा तीन सौ तीस, नया खर्चा टू सेवेंटी फाइव, काटेंगे तो क्या मिलेगा? किससे काटना है? चलिए पहले पाँच से काटने की कोशिश करते हैं। पाँच से काटेंगे कितना हो जाएगा ये? ये हो जाएगा सिक्सटी सिक्स, और पाँच से काटने पर ये आ जाएगा फिफ्टी फाइव। इसी प्रकार ग्यारह से काट लें अब तो ये हो जाएगा सिक्स और ये हो जाएगा फाइव, यानी पहले का खर्चा छः, अब खर्चा पाँच, तो आंसर होगा सिक्स ratio फाइव। बोलिए क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन बहुत अच्छा है, SSC 2013 में पूछा गया, बहुत ही प्यारा सवाल। राम को अंग्रेजी में विज्ञान से दुगने अंक प्राप्त हुए। अब देखिए यहाँ पर अंग्रेजी में विज्ञान से दुगने, यानी इंग्लिश में इसको कितना मिला? टू टाइम्स। किसका टू टाइम्स? साइंस का, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। राम के अंग्रेजी, विज्ञान और गणित के कुल अंक एक सौ अस्सी हैं। किस किस के? इंग्लिश, साइंस और Maths के टोटल मार्क्स 180 हैं। उसके अंग्रेजी और गणित के अंकों का अनुपात, किसके? अंग्रेजी और गणित यानी Maths के RATIO टू RATIO थ्री है। विज्ञान में उसे कितने अंक मिले? अब यहाँ पर ये जो पहली लाइन लिखी ना, ये एक्चुअली आपको RATIO ही बताया हुआ है। कैसे? देखिए इंग्लिश के अंक जो है वो साइंस से दोगुने हैं, तो इसको ऐसा समझ सकते हैं ना, इंग्लिश और साइंस का जो RATIO है वो टू RATIO वन है। तो अगर साइंस में अगर एक नंबर मिला है तो इंग्लिश में दो मिले होंगे, है कि नहीं? तो यहाँ से आपको क्या क्या पता चला? आपको पता चला इंग्लिश Maths का RATIO और आपको पता चला इंग्लिश साइंस का RATIO और आपको टोटल पता है। तो सबसे पहले तीनों का टोटल निकाल लेते हैं, है ना। तो चलिए यहाँ से इसको पहले मैं सुधार के लिखता हूँ, साइंस RATIO इंग्लिश, ऐसा क्यों कर रहा हूँ? वन RATIO टू, फिर English ratio maths two ratio three. मैंने आपको बताया था ना कि जो नंबर कॉमन होता है वो क्रॉस में होना चाहिए, तभी मैं अपना ये क्रॉस वाला तरीका लगाऊंगा। तो देखिए साइंस इंग्लिश Maths RATIO कितना आएगा?
टू फोर सिक्स या टू से और काट लें, वन टू थ्री, टोटल कितने हो गए सिक्स, टोटल मार्क्स कितने मिले one eighty, six equals to one eighty, तो वन की वैल्यू थर्टी। तो बताइए किसके मार्क्स पूछे उसने? उसने पूछा विज्ञान में कितने अंक प्राप्त हुए, तो साइंस का तो वन पार्ट है, वन की वैल्यू थर्टी यानी इसे नंबर भी कितने मिले थे थर्टी, आंसर ए। वो मुझसे पूछता इंग्लिश में तो तीस दूनी साठ बताता, Maths में पूछता तो तीस दिया नब्बे बताता। तो बोलिए क्लियर है? मेरे ख्याल से आपको ये समझ में आ गया। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन था, थोड़ा सा घुमाने की कोशिश। तो थैंक यू फ्रेंड्स, आज का सेशन यहीं तक था। अगर आपको ये सेशन पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी करें। Thank you, have a good day, जय हिंद।